और इसी बीज बड़ी खबर करू कर लेते हैं, आपको बता दे इसी बीज इस वक्त की ये बड़ी और एहम जानकारी MP विधान सभातिशीत कालीन सत्र का दूसरा दिन आज आज भी विपक्ष हंगामा कर सकता है और यही वज़ा है कि आज भी सत्र हंगामेदार होने के आसार है पहले दिन 45 चुनाव में OBC आरेक्षन का मुद्दा उठा था तो कयास ये लगाया जा रहे हैं कि आज भी OBC आरेक्षन का मुद्दा विपक्ष पुर्जोर तरीके से उठा सकता है और इसी को लेकर आज का सत्र भी हंगामेदार होने के आसार है MP विधान सभा के श्रीत काली सत्र का दूसरा दिन आज और दूसरे दिन भी विपक्ष का हंगामा देखने को मिल सकता है पहले दिन 45 चुनाव में OBC आरेक्षन का मुद्दा उठा था तो वहीं आज भी आरेक्षन सहीत कई मुद्दे विपक्ष उठा सकता है और इसी को लेकर आज भी सत्र हंगामेदार होगा तो बड़ी जौनकारी MP विधान सभा के श्रीत काली सत्र का आज दूसरा दिन दूसरे दिन भी सत्र के हंगामेदार होने के आसार विपक्ष कई मुद्दों को लेकर आज सरकार को घेरने की कोशिश करेगा आपको बता दें कि OBC आरेक्षन मुद्दा जो पहले दिन उठाये गया और इसी को लेकर सत्र में माहौल भी गर्मा गया कयास ये लगाई जा रहे हैं कि आज भी आरेक्षन का मुद्दा विपक्ष उठा सकता है